इस वक्त मौजूद हूँ ज़मींदोज़ Akbarnagar में। मेरे ठीक पीछे आप देख सकते हैं कि Akbarnagar का वो इलाका जो पूरी तरीके से मलबे में तब्दील हो चुका है। बीते दिनों करीब आठ दिनों में तोड़े गए कुकरैल की ज़मीन पर बसे ग्यारह सौ उनहत्तर आवास और 101 कॉमर्शियल निर्माण। 10 जून को शुरू हुआ था ये अभियान। करीब 1200 अवैध निर्माणों पर बुलडोजर चलाया गया। इसके बाद अब आप देख सकते हैं कि ये पूरा मलबे में तब्दील नज़र अकबर इलाका, Akbarnagar का इलाका नज़र आ रहा है। शासन की तरफ से कुकरैल नदी को पुनर्जीवित करने के लिए river front बनाए जा बनाने जा रहा है और इसे लेकर के सर्वे कराया गया, जिसमें सामने आया कि नदी पर लोगों ने कब्जा कर लिया है, आवास बना लिए, दुकान बना लिए और इसके कारण कुकरैल नदी का प्रवाह सिकुड़ गया। शासन के निर्देश पर पिछले वर्ष दिसंबर में यह कार्रवाई शुरू हुई, तब 48 मकानों को तोड़ा गया था। इसके बाद Akbarnagar के अवैध निर्माणों को नोटिस जारी किया गया, राहत नहीं मिली और सुप्रीम कोर्ट गए, जहां कोर्ट ने उन्हें अवैध निर्माण मानते हुए कार्रवाई करने के निर्देश एलडीए को दे दिए। 10 जून से प्रक्रिया शुरू हुई। सुबह 7 बजे से लेकर के Akbarnagar द्वितीय में ध्वस्तीकरण की कार्रवाई शुरू की थी। इस दौरान करीब 45 अवैध निर्माणों को ध्वस्त किया गया। हालांकि बाद में इसकी कार्रवाई तेज करते हुए हर दिन 100 से ज़्यादा निर्माण तोड़े गए। इसके लिए जेसीबी पोकलैंड की संख्या भी बढ़ाई गई थी। यहाँ तक कि मस्जिद को रातों रात तोड़ने का काम भी किया गया, मंदिरों को भी तोड़ा गया। लगातार चल रहे इस अभियान के बाद ये जब अभियान समाप्त हुआ तब आप देख सकते हैं कि पूरी तरीके से मलबे में नजर आ रहा है पूरा Akbarnagar. और अब प्रशासन, शासन प्रशासन के सामने एक बड़ी चुनौती इस मलबे को हटाने को लेकर के भी है। तो लिहाजा फिलहाल एलडीए की तरफ से 15 दिनों के भीतर Akbarnagar ध्वस्तीकरण का मलबा हटा करके यहाँ पर सुंदरीकरण का काम शुरू कर देंगे। मलबा हटाने को लेकर के तमाम तरह की तैयारियां की गई हैं। एलडीए करीब 1 लाख पौधे भी यहाँ पर लगाएगा। इतना ही नहीं, कुकरैल बंधे पर बने सड़क पर लाइटें भी लगाएगा और उस कार को एलडीए ने अपनी अवस्थापना निधि में शामिल कर लिया है। एलडीए के जो उपाध्यक्ष हैं इंद्रमणि त्रिपाठी से जब बातचीत हुई थी मेरी, तो उन्होंने कहा कि कुकरैल नदी किनारे 15 एकड़ की ज़मीन को पौधारोपण के लिए चिन्हित किया गया है। 1900 से अधिक अध्यासियों को आवास भी दे दिए गए हैं, जिसमें से सोलह सौ उनहत्तर अध्यासियों को प्रधानमंत्री आवास योजना आवास आवंटित किया गया है। बाकायदा यहाँ पर उन्हें तरह की व्यवस्थाएं देते हुए इस तमाम पूरी व्यवस्था को पूरा किया गया है। और जिसके बाद जो सौंदर्यीकरण का जो काम है, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का जो ड्रीम प्रोजेक्ट है, उस तरफ तेजी के साथ काम आगे बढ़ सके।
दिक्कत तो है भैया, खुद देखो कितनी दूर तो चलना पड़ता है और अपने काम धाम से जाओ काम पे, जैसे पचास रुपया सवारी रख लो एक तरफ की, और यहाँ कोई कारोबार नहीं है, ना दुकानें हैं, तो हम लोग को तो दिक्कत है ही है। जब कमाई नहीं रहेगी तो खाएँगे क्या? भैया मकान तो हो गया, अगर पैसा नहीं रहेगा तो बच्चों को क्या खिलाएँगे? बस सबसे बड़ी यही है तकलीफ़। नहीं नहीं, हिंदू मुसलमान सभी थे।
हाँ व्यवस्था हो रही है, ठीक है। वहाँ से जो है क्या नाम है रोजगार, तो अब रोजगार तो नहीं बचती है तो रोजगार तो उस तरह से नहीं होगा।
अच्छा, एक बड़ा आरोप लग रहा है कि खाली वहाँ मुसलमानों के मकान ही गिराए गए हैं, क्या ऐसा है?
अब हमको जाने दीजिए आप। हाँ नहीं नहीं, हिंदू भी गिराए गए, ऐसा नहीं, हिंदू भी गिराए गए। हम।
जी जी व्यवस्था सही है, कोई दिक्कत नहीं है। बस साधन की दिक्कत हो रही थी, वो धीरे धीरे मैनेज हो रहा है। दिक्कत बहुत ज़्यादा, रोजगार तो कोई नहीं है जी। नहीं, ऐसा नहीं, बटा पैलेस कॉलोनी में करीब 300 घर तोड़े गए, टोटल हिंदू थे, टोटल हिंदू थे, केवल चार पांच घर मुसलमान के थे बस।
काम चल रहा है अब कैसे करें जब वो घर टूट गया तब कहाँ जाएंगे यहीं तो आना पड़ेगा।